नमस्कार दोस्तों, sajan Creation में आपका स्वागत है। आज हम डिफरेंट टाइप्स के scarf बनाना सीखेंगे, तो आइए सीखते हैं। तो ये है मेरा सेवन scarf. ये कुछ ऐसा दिखने वाला है। ये मेरा फेवरेट है, उतना तो नहीं जितना एडजस्टेबल है, बट तो भी ये मेरा फेवरेट तो है। तो उसके लिए मैंने दुपट्टे को हाफ में फोल्ड कर दिया है। ये हाफ में फोल्ड हो जाए उसके बाद आपके गले में इसे रख दे। और ये जो पार्ट है इधर कुछ डालना नहीं है, ये सेम एज फर्स्ट scarf. इसमें थोड़ा छोटा scarf चाहिए हमें, इसलिए ये थोड़ा, ये स्टॉल है मेरा इसलिए ये छोटा है। बात करते करते ये कब ख़त्म हो गया पता नहीं चला। चलिए एक और बार आपको दिखा देती हूँ। ये जो है ये वाला ऐसे राउंड वाला, उससे हम इस इस पार्ट के नीचे से ऊपर, ऊपर उतना नहीं बट मिडल में रख देंगे और इसे छिपा देंगे। आपके पास छोटा सा scarf हो तो आप इधर सीधा एक नॉट बांध के कर सकते हो। मेरे पास उतना छोटा तो नहीं है, बट मैंने एक आपको आइडिया दे दिया है। अभी हम एट scarf करेंगे। ये एट scarf भी बहुत ही यूनिक और डिफरेंट है, इसे बनाना हमें सीखते हैं। चलिए दिखाती हूँ मैं आपको। तो उसके लिए हमें दुपट्टा दुपट्टे को हाफ में फोल्ड करके ऐसे ट्विस्ट कर देना है और आगे का ये पार्ट थोड़ा छोड़ना है। मैंने इसके टॉप पार्ट पे ये रबर बैंड लगाया था ताकि इसे ट्विस्ट करने में आसानी हो, और आप इसे ट्विस्ट करते जाइए जैसे कि मैंने यहाँ ट्विस्ट किया है। आप चाहो तो और इसे ट्विस्ट कर सकते हो। तो ये हो गया। अभी ये वाला जो राउंड है ये फर्स्ट वाले जैसा ही है, बट ये यूनिक और डिफरेंट इसलिए हो गया क्योंकि ये ट्विस्टेड पैच की वजह से। तो आप इसे देख सकते हो। मुझे ये थोड़ा राउंड बड़ा लग रहा है अभी, इसीलिए मैं इसे थोड़ा छोटू सा कर दूंगी और ये हो गया हमारा एट्थ scarf. चलिए अभी नाइन्थ scarf करते हैं। तो अभी हम करेंगे नाइन्थ scarf. नाइन्थ scarf के लिए मैंने ऐसा एक बेल्ट लिया है। ये मेरे फ्रॉक का बेल्ट है। आप ऐसे कोई भी बेल्ट आते हैं आपकी स्कर्ट मीडी में, फ्रॉक में कोई भी आता है, आप ले सकते हो। आप के पास नहीं है तो आप इसे सिल भी सीविंग मशीन में भी इसे डाल के ऐसा बना सकते हो। तो ये मेरे पास रेडीमेड ही है, तो इससे मैंने इसे हाफ में फोल्ड करके रखा हुआ है अब एक बहुत ही सिंपल है, आपको कहीं बाहर जाना है और आपके पास कुछ है नहीं अच्छा सा पहनने में और आपके पास ऐसा कोई बेल्ट है तो इसे ऐसे एक नॉट कर सकते हो। ये कितना सिंपल है बट इतना चार्मिंग और सबसे ब्यूटीफुल है। ये भी मेरे फेवरेट में से है क्योंकि इसका जो मटेरियल है वो भी एकदम शाइनी है, सो ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो अभी हम चलेंगे टेंथ scarf में। नाइन्थ और टेंथ मैंने इसलिए ऐसे सिंपल से बनाया है क्योंकि आपको आपको बाहर जाना है और आपके पास कुछ है नहीं तो आप ऐसे कोई भी बेल्ट ले लो। ये मेरा अभी स्कर्ट में का बेल्ट है, ये वाला मैंने फ्रॉक का था और ये वाला मेरे स्कर्ट में का है। ओके, इसका मटेरियल और उसका मटेरियल दोनों ही अच्छा है। इसकी बॉर्डर भी इतनी सुंदर है, मुझे इसकी बॉर्डर भी बहुत अच्छी लगती है। ओके, अभी हम इसे लगाएंगे अपने गले में। ऐसे ये लंबा रखो और ये छोटू सा एकदम बिल्कुल छोटा। अगर आप ऐसे रख के छिप जाता है तो ऐसे ही करो। ये नाइन्थ भी एक चोकर ही है और टेंथ भी एक चोकर ही है। ये देखो, ये हो गया। बात करते करते कब हो गया पता ही नहीं चला। आपको लग रहा होगा कि लड़की के दिमाग में इतने सारे आइडियाज़ कब आए। ये लॉकडाउन है तो मेरे जैसे बहुत सारे बच्चे भी ऐसे फ्री बैठे हैं, जैसे कि मैं भी फ्री बैठी हूँ। <laughs> तो मैंने ऐसे scarf के आइडियाज़ इसलिए निकाले क्योंकि कभी कभार हमें बाहर जाना होता है और हमारे पास एक दुपट्टा होता है और उसे स्टाइल करना होता है। तो ये वीडियो आप देख के इसे ज़रूर स्टाइल कर सकती हो और कुछ ना हो तो ऐसे बेल्ट हो तो इससे भी आप कर सकते हो। तो ये है मेरा टेंथ scarf. अभी हम चलेंगे इलेवेंथ scarf में। तो इलेवेंथ scarf के लिए मैंने वाइट कलर का लिया है as it matches with my outfit well. Sorry, lockdown <laughs> सब घर में ही है तो थोड़ा चलेगा। अभी इससे हम ऐसे ओपन कर देंगे। दूसरा जो चाहिए हमें वो है बेल्ट। ये बेल्ट को अभी हम ऐसे लगाएंगे, नॉट करके एक छोटा सा बो कर देंगे, वो नहीं बो। ओके, ये हो गया। अभी हम ट्वेल्थ scarf करेंगे। उसके लिए मैंने ऐसे तीन कलरफुल बेल्ट लिए हुए हैं, इसे ऐसे हम ब्रेड कर देंगे। इसके लिए कोई हेल्पर चाहिए तो ये मेरी सिस्टर हैंडल कर रही है।
तो अभी हम इसे कंप्लीट करके आपको दिखाते हैं। तो अभी मैंने तीनों अलग कलर के बेल्ट लिए और स्टार्टिंग में और एंडिंग में दो सेफ्टी पिन लगाई है ताकि ये खुल ना जाए। और अभी हम इसे स्टाइल करेंगे। तो मेरा वाइट बेल्ट बहुत ही बड़ा दिख रहा था, इसलिए मैंने इसे कुछ फ्लावर टाइप बनाने की कोशिश तो फुल की है, पर कोई बात नहीं। अभी इसे ऐसे, ये जो फ्लावर है इसका आगे, ओ ये खुल गया, कोई बात नहीं, ऑन कैमरा ठीक कर देंगे। <laughs> हो गया ठीक। अभी ये थोड़ा कलरफुल लगे इसलिए हो गया। ये ब्रेड की वजह से और भी ज़्यादा खूबसूरत और ब्यूटीफुल लग रहा है, अच्छा दिख रहा है। तो ये हो गया। अभी हम थर्टीन scarf करने वाले हैं। तो थर्टीन scarf के लिए दोनों पैरेलल सेम चीज़। अभी ओके ये हो गया थर्टीन scarf. ये सेशन कंप्लीट नहीं होने वाला है गाइस, it's unlimited. नहीं नहीं ये कंप्लीट हो जाएगा, चिंता मत करिए। बट कितने scarf मैं करने वाली हूँ मुझे भी नहीं पता है वैसे तो, बट मैं आपको दिखाते ही जा रही हूँ, दिखाते ही जा रही हूँ और दिखाते जा रही हूँ। चलिए अभी आगे बढ़ते हैं।
तो मेरा ये scarf का वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे ज़रूर बताना, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। धन्यवाद।